नमस्कार मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं कारिक्रम आध्यात में ज्यान चर्चा तो आईए शुरुआत करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज बनाम परम पूज्य संत महामंड लेश्वर स्वामी ज्याननंजी के विचार महराज जी ये भी आप से जाना चाहेंगे कि समाधी अभ्यास यानि की मेडिटेशन राम, हरे कृष्ण, हरे योंग आदी से मोक्ष संभव है या नहीं परमात्मा को कोई भी नाम है, राम कहें, कृष्ण कहें, ओम कहें, कोई भी नाम है, उनिश्चित रूप से सक्षम है, नाम के माध्यम से समाधी और समाधी के माध्यम से मोक्ष तो ये थे स्वामी ज्याननन जी के विचार और आएए अब जानते हैं जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महराज के विचार तो नाम बक्सीश डंडवतम गोबिंद गुरू बंदू अविजन सोए पहले बये परणाम तिन नमज आगे वोए अब जो हरे राम, हरे करशन, सिता राम, राधे स्याम, राधे राधे ये नाम जाब करते हैं ये गीता जी के विरुध है शास्त्रविती को ट्याक कर ये मनमाना अचरन है ये यूजलेस है पुन्यात्माओ अज्धात्मिक ग्यान को बहुती जटल बना दिया गया है जिश भी संत या पंत से कोई भी सरधालू जुड़ा है वो सब्सी सरधा से उनके साथ लगा हुआ है जितने भी संत हैं जितने भी पंत हैं सब अपने अपने मते अपने अपने साधना के तरीके बताते हैं शिरीमत भगवत गीता अज्धाय नमबर सोला के सलोक नमबर तेईस में कहा है के सास्तर विदी को ट्याग कर जो मनमाना आचरन करते हैं जो मनमानी पूजाएं करते हैं मनमाने नाम जाब करते हैं जो सद्गर्थों में परमान नहीं है जिनका तो वो अपना जीवन विर्थ कर रहे हैं उनको ने तो कोई सुख होता है ने उनको सिध्धी प्राब्ट होती है और ने ही उनकी परमगती होती है अर्थात यूजलेस इसलिए शिरीमत भगत गीता जी अध्धाय नमबर सोला के मंतर चौविस में तुरंद कहा है इससे तेरे लिए अर्दुन कर्टवे और एकर्टव की विवस्था में सास्तर ही परमान है अर्थात जो साधना करनी चाहिए और जो त्यागनी चाहिए जो नहीं करनी चाहिए उसके लिए सद्गरंथ ही परमान है जो सद्गरंथों में लिखी पूजा की विधी है वही कीजिए उसको त्याग कर अपना मनमानी को साधना करते हो तो वो साश्तर विरुद साधना होने से सास्त्र भी दित्याकर मनमाना आच्रन होने से मनमानी पूजाएं होने से वो विवर्थ है जैसे कुछ सरधालो अरे राम अरे किर्षन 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 हरे अरे या कोई रदे रदे स्याम दला दे कोई ओम भागवते वासुदेव नमे कोई जाब करता ओम नमा सिवाए और भी अन्य बहुत से मंतरों के जाब किये जाते है ये मंतर किसी भी सद्गरंथ में परमाण नहीं है सद्गरंथ मीन पवितर चारों वेद पवितर शिरी मद भगवत गीता जो सरधालू स्री किर्शन जी को अपना इस्ट मानते है और वो ये भी मानते हैं के स्री किर्शन जी ने स्री मद भगवत गीता जी का ग्यान अरजुन को दिया और इस सद्गरंथ को वो सरधारिय मानते है और कुछ एक संतजन, कुछ महराज जी गीता मनीसी लिखते हैं अपने पीछे महा मंडलेश वर और वो जाप करते हैं हरे राम हरे किर्शन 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 हरे हरे राधे राधे तो इसे सिद्ध है कि वो किवर लिखे हुए हैं गीता मनीसी उन्होंने गीता जी के बारे में क्या ख्या का भी गान नहीं है किसी सद्गरंद के मंतरों को सलोकों को कंठस्त याद कर लेने मातर से वो उस सद्गरंद का ग्याता नहीं हो जाता अब स्रीमत भगत गीता जी में कहीं भी हरे किर्शन या किर्शन किर्शन हरे हरे आग्या आदेश नहीं है तो इस परकार जो गीता जी की आग्या का उलहंगन करके मनमाने ज़ाफ करते हैं ये अपना जीवन विर्थ कर रहे हैं और साथ मन सरधालों को मिसगाइड किये हुए ये संथ ठीक नहीं श्री मद भगवत गीता जी श्री करसन जी में परवेश करके ब्रहम ने बोला श्री करसन जी ने गीता जी को नहीं बोला श्री करसन जी की आत्मा को तो पता नहीं मैंने स्री मद भगवत गीता में क्या कहा था इसका थोड़ा सा परमान देते हैं फिर आगे चलते हैं जिसमें माभारत का युद समाप्त हुआ कौरों का नास हो गया और पांडों को रज प्राप्त हुआ तो श्री किर्शन जी ने विद्धु जुद्धिश्टल जी को राजगद्धी पर बठा दिया अर्दुन ने कहा वगवन आप दौर का जाने वाले हो हमें कुछ उपदेश दे कर जाओ क्योंकि आप हमारे धार्मिक गुरू है क्योंकि गीता अज़्धाय नमबर दो के सलोक नमबर साथ में अर्दुन कहरा कि आप मेरे गुरू हो मैं आपका सिस हूँ और मुझे आप ग्यान दीजिए मैं आपकी सरन हूँ तो श्री किर्शन और अर्जुन दोनो उस सथसंग सथल के आज सपास टेहरे हैं और अर्जुन श्री किर्शन जी से परशन करते हैं कि भगवन आज मुझे वही गीता जी का ग्यान सुनाना जो आप जी ने माभारत के युद्ध से पूरव सुना था और मैं उस ग्यान को भूल गया हूँ अब श्री किर्शन जी कहते हैं कि अर्जुन तो बड़ा सरदाहीन है तेरी मुझी अच्छी नहीं है और तूने उस ग्यान को याद क्यों नहीं रखा और स्वेम स्री किर्शन जी कहते हैं अब मुझे उसका पूरा पूरा सिम्र्ट होना असंभाव है उस समय तो मैंने योग युक्त होकर उस ग्यान को बोला जाँ प्रमात्म ग्यान को विचार करनी बात है को ना तुमाओ कि जब स्री कर्शन जी युद के बहेंकर समय में योग युक्त हो सकते हैं तो अब पीसफुल सैंतिस समय में योग युक्त होना और आसान है वास्तिविकता ये है कि श्री करसंद जी को पता ही नहीं कि उसने क्या वोला था गीता जी में श्री करसंद जी में ये उस काल परवेश कर गया जो 21 बर्माड का स्वामी है जो श्री मद्भगत गीता अज़ है नमर 11 के सलोक नमर 32 में कह रहा है कि मैं काल हूँ और सब को खाने के लिए आया है ये काल कोन है ये स्री बिरमाज जी स्री विशनो जी श्री शिव जी के पता जी है अब आपको जो परसंघ है वहां पर आते हैं कि माभारत में परमाण है उस्री करसंद जी पता ही नहीं गीता में के बोला था यह देखिएगा संक्सित मावार्थ, गीता प्रैस गोर्पुर्शे प्रकासित है, संक्सित मावार्थ, दिवति अखंड और संपादक तथा संसोदक हैं, जैद आल गोईंद का, गीता प्रैस गोर्पुर्पुर्शे प्रकासित है, प्रकासित हैं, गीता प्रैस गोर्पुर् यह देखिएगा इसके 666 प्रष्ट पे श्री किर्सन का अरजुन से सिद्ध महरसी और कस्व का सवाद यहां देखिएगा जन्मे जैने पूछा बर्मन शत्वों का नास हो जाने के बाद जब महातुमा श्री किर्सन और अरजुन सभा में बैठकर वारता लाफ कर रहे थे उसमें उन में क्या क्या बात चीत हुई वैसमपैन जी ने कहा वराजन श्री किर्सन के सहीत अरजुन ने जब अपने राज्ये पर पूरा अधिकार प्राप्त हो गया तो वे दिव सभा में आनंद के साथ रहने लगे एक दिन सभजनों से गिरे हुए वे दोनों मित्र सविथा से गोमते गोमते सभा मंडप के ऐसे भाग में पहुंचे जो स्वर्ग के समान सुन्दर था पांडुन नंदन अरजुन श्री कर्शन के साथ रहकर बहुत परशन थे उन्होंने एक वार उस रमणिय सभा की और दिर्श्टी डालकर बगवान से ये वचन कहा देव की नंदन जब युद्ध का आवशर उपरस्तित था उसमें मुझे आपके मात्यम का ग्यान और इस वरिये सरूप का दर्शन हुआ था किन्तु केसव आपने सन्हेवस पहले मुझे जो ग्यान अपदेश दिया था गीता वाला वहे सब इस समें बुधी के दोस से भूल गया है उन विश्यों को सुनने के लिए बारं बार मेरे मन में उतकंठा होती है इदर आप जल्दी ही द्वार का जाने वाले हो अतपुने वह सब भी से मुझे सुना दीजी यानि वह ठारा के ठारा धाय गीता जी के फिर सुना दीजी वह समप्यान जी कहते हैं कि अर्दुन कैसे कहने पर वक्ताओं सरेष्ट महातेज़्वी भगवान श्री कर्शन ने उन्हें गले से लगा कर इस पर कार उतर दिया श्री कर्शन बोले अर्दुन उसस में मैंने तुम्हें अत्यंत गोपन ये विशे का सरुन कराय था अपने सवरोप भूत धर्म सनातन प्रशोतम ततव का प्रेचे दिया था और नित लोकों का भी वर्ण किया था किन्तु तुमने जो अपनी ना समझी के कारण उस उपदेश को याद नहीं रखा ये जानकर मुझे बड़ा खेद हुआ है उन बातों को अब पूरा पूरा समर्ण होना संभव नहीं जान पड़ता पांडो नंदन निश्चे ही तुम बड़े सर्धाहीन हो तुमारी मुझी अच्छी नहीं जान पड़ती अब मेरे लिए उस उपदेश को जो का तुम दुरा देना कठी ने क्योंकि उस समय योग युक्त होकर मैंने परमातम ततव का वर्णन किया था पुने अत्माओं ये सफष्ट हो गया श्री किरसन जी ने गीता जी के विशे में क्या क्या का नहीं पता अब क्या कह रहे हैं स्वम तो कह रहे हैं कि मुझे अब वो पूरा जोंका तुम दुराना बड़ा कठीन है मुझे याद नहीं आ सकता अर्दुन पर डाट लगा रहे हैं कि तुम बड़े सरदाही नो तुमारी बुद ही अच्छी नहीं है तुमने वो गया नहीं याद क्यों नहीं रिख्या अब ये दास दो सत्संग करता है और पहली बार कोई सुनता है उस दो गंटे का सत्संग उसको मुझकल से 20-30 पर 30 सत याद रहेगा और इस दास को किसे कभी सुन लेना उस विशे को तुरन सुना जूँगा और यदि मेरे अंदर कोई प्रेत बोल रहा है कोई भूत बोल रहा है अन्य आत्मा बोल रही है फिर मैं यही सब्द बोलूँगा दो स्रीकर्शन जी ने अर्दुन को बोला अब फिर साथ में श्री किर्शन जी कह रहे हैं कि मैंने उस समय योग युक्त हो कै उस परमातम ततव का ग्यान कहा था यानि श्री किर्शन जी से अन्ने कोई परमातमा है उस परमातम ततव का ग्यान कहा था योग युक्त हो कै अब जब युद्ध के समय बैंकर समय में योग युग्ध हो सकते हैं तो अब तो पीसफुल था उसमें तो सारे कोई दुख नहीं कोई प्रेशानी नहीं थी उसमें तो और आसानी से योग युग्ध हो जाना चीए था श्री करशन जी ने वास्तिविकता ये है कि स्री किरसन जी नहीं चाहते थे ये युद्ध हो पहले स्यानती दूद बन कर भी गए थे और तीन बार पांडो और कौरों को समझाने की तेश्टा की थी कि युद्ध मत करो विनास हो जाएगा और ये सब संपती यहीं रह जाएगी तुम मर्त्यों को प्राफ्ट हो जाओगे लेकिन वो नहीं माने थे अन्त में भगवान ने ये भी कह दिया था कि एक तरफ मेरी सेना होगी एक तरफ मैं हूँगा और मैं हथियार भी नहीं उठाओगा भगवान ये चाहते थे कि किसी तरफ ये पंडों ही मान जाएं और ये युद ना हो लेकिन जो भी था नहीं बात से रह चड़ी और भगवान श्री करसंजी ने कौरों की सभा में जब दुर्योदन होरने भगवान श्री करसंजी की बात को नहीं सिविकारा था जब श्री करसंजी ने यहां तक कह दिया था कि तुम पंच गाउं दे दो पंडों को ये युद टल जागा और दुर्योदन नहीं मान जा था तब भगवान ने उनको कई कटू बातें कह दी कि तुम इनसान नहीं है दुर्योदन तु सैतान वेकती है अरे कहां पांच गाउं कहां आधाराचे तो विनास के लिए उत्पन हुआ है इन बातों से दुखी होकर दुख मानकर दुर्योदन ने चाहा के स्री करसंजी को कैद कर लो औरेश्ट कर लो उसमें स्री करसंजी ने अपना विराट रूप दिखाया जिससे वो सिबकी आखे चुंदिया गई और वो सेहन नहीं कर सके और बगवान वहां से निकल कर से लेगे अपने आत्माँ जो माभारत के युद में आमने सामने सेहन ना खड़ी होगी अर्दुन्यती यही बात कही जाकरके कि मैं युद्ध नहीं चाहता इस युद्ध के अंत्रच से तो हम भीक मांगकर खा लेंगे मैं पांच गाउम भी नहीं चाहता ज़ूदि स्री करसंजी होते उसमें स्री करसंजी के अंदर काल पर्वेश कर गया उसमें श्रीकर्शन जी की आत्मा को दबा दिया इस 21 ब्रमांड के स्वामी इस काल ने श्रीकर्शन जी के स्रीर में परवेश कर लिया ने तो श्रीकर्शन जी कहे देते कि ठीक है कुछ नहीं भिगडार दून चल चलेंगे उसी समें वो काल आके श्री किर्शन जी में परवेश कर गया वो कैसे परवेश करता है यह दिखाते है श्री मद भगवत गीता अध्याय नमबर साथ के सलोक नमबर चौबिस और पत्तिस में कहा के मैं कभी किसी के सामने परगट नहीं होता मैं कभी किसी के सामने अपने वास्तविक रूप में परगट नहीं होता और ये बुधी ही व्यक्ती मुझे करसन मान रहे हैं आई एम नोट करसन देखिएगा श्रीमत बगुत गीता गीता प्रेस गोरुकुर्शे प्रकासीत है जैदाल गोविंद का इसके अनुवादक है अध्धाय नमर साथ का और सलोक नमर चौबीस बुधी हीन मेरे अनूतम अविनासिम परमभाव कोने जानते भी बुधी हीन पुरुस ये व्यक्ती मेरे अनूतम मन गटिया अटल नियम को नहीं जानते मेरे भाव को नहीं जानते कि मैं किसी के सामने नहीं आता अविक्तम माम विक्तिम आपनम मननते मुझे अविक्त माने मुझ छुपे हुए को मैं गुप्त रहता हूँ अपनी योग माया से अर ये मुझे विक्ती भाव में पराप्त हुआ मानते हैं मुझे करसन मान रहे हैं आई एम नोट करसन मुझे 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 की बाती जुनम लेकर यानि स्री करसन मान रहे हैं मैं करसन नहीं हूँ आगे देखो पत्चिस में ये पत्चिस माह है साथ में जाएगा अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सब के परत्यक्स नहीं होता मैं कभी किसी के सामने नहीं आता इसलिए ये है अज्ञानी जन्समदाय मुझ जन्म रहित अविनासी परमेश्वर को नहीं जानता मैं अपनी योग माया से छिपा हुआ हूँ मैं सब के परत्यक्स नहीं होता अपने अत्माओ ये काल जो है इसने जो गीता जी अध्याय नमर 10 और 11 में जो अपना वराट रूप दिखा है ये इसका वास्तविक रूप है और इसने परतिग्या कर रखिया कि मैं कभी किसी के सामने अपने इस वास्तविक रूप में नहीं आऊंगा दर्शन नहीं दूँगा श्रीमत भुकुत गीता अध्याय नमर 11 के सलोग 47-48 में सभुष किया है कि मेरा ये वास्तविक रूप है रचुन मेरे इस रूप के दर्शन कोई नहीं कर सकता ना किसी जब से ना तब से ना किवेदो मवरनित विजी से ना किसी यग से अर्थात मेरी प्राप्ती नहीं हो सकती और दूसरी ये है कि तेरे अतिरिक्त आज जो मैंने तुझे ये दर्शन ये मेरा वास्तवी ग्रूप दिखा है तेरे अतिरिक्त इसको पहले कभी किसी ने नहीं देखा और नहीं आगे देखा दा सकता तो इसे भी सिद्ध है कि स्री किरसन जी नहीं बोल रहे स्री मद भगवत गीता जी का ज्यान यदि श्री किरसन जी बोल रहे होते तो ये सब्द नहीं कहते कि मैंने तेरे से अतिरिक्त पहले किसी ने मेरा विराट रूप नहीं देखा था क्योंकि कौरूँओं की सभा में श्री किरसन जी अपना विराट रूप देखा चुके थे पुनातमा समझदार को संकेत ही काफी होता है अब हम अपने परसंग पर राते हैं कि ये काल कैसे बोलता है कैसे परवेश होकर बोलता है ये गीता जी दहर नमबर चार के सलोक नमबर पांच और नो में कहता है अरजुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके तू नी जानता मैं जानता हूं और मेरे जनम और करम अलोकिक है इसके करम अलोकिक कैसे है कि ये कभी किसी के सामने अपने वास्तविक रूप पर गटनी होता जैसे सिद्धों ने, रिष्यों ने, महरिष्यों ने, सादकों ने परमात्मा की सतूती की उसके दर्शन चाहे तो ये क्या करता है किसी को विष्णु जी के रूप में दर्शन दे देता है और वो सादक फिर इस सत्गुन विष्णु को ही पूर्ण प्रमात्मा मानकर भर्मित हो जाते हैं इसका पर्तेक्स प्रमान आपको देते हैं कि एक समय देवताओं और राक्ससों का युद्ध हो गया दिखीगा श्री विश्णु प्राण गीता प्रैस गुरुपुर से परकासित है श्री विश्णु प्राण अध्यायदो चतूर्त अंसका अध्यायदो और प्रिश्ण नमर 233 बाप देखेगा इसमें ये 22 सलोग से हम प्रारम करते हैं पूर्व काल में तृता युग में एक बार अती भीसन देव असुर संग्राम हुआ यानि राक्ससों और देवताओं का युद हुआ उसमें महाबलवान डेत्टिगन से प्राजित हुए देवताओं ने भगवान विश्णूं की अरादना की तब आदी अनंत सुन असेस जगत परतिपालक स्री नाराण ने देवताओं से परसन होकर कहा आप लोगों का जो कुछ अभिष्ट है वह मैंने जान लिया है उसके विशे में यह बात सुनिये रादरिसी ससाद का जो पुरिंजे नाम पूतर है उस अक्सत्रियस रिष्ट के स्रीर में मैं अन्स मातर से स्विम आवतिरन होकर उसमें भूत की तरह परवेश होकर उन संपुर्ण देट्यों का नास करूँगा अते तुम लोग पुरिंजे को देट्यों के वद के लिए त्यार करो अपने आत्माओं देवताओं ने सतूती की विश्वन भगवान की और ये काल पहुँच गया विश्वन रूप दहरन करके और इसने क्या कहा कि मैं उस ससाद के पूत्र पुरंजे के अंदर परवेश करूँगा और फिर राक्ससोन मार दूँगा इसके करम अलोकिक ऐसे हैं अब देखिए अन्य परमान श्री विश्न परान चतूरतन्स अध्यायतीन में मौने नामक 6 क्रोडगंद रहते थे अन्होंने समस्त नाग कुल के परधान-परधान रतन और अधिकार छिन लिये थे गंद्रवों के प्राकरव से अपमानित उन नागेशुरों द्वारा सतूती किये जाने पर उसके सर्वन करने से जिनकी विक्सित कमल सदर सांखें खुल गई है निंद्रा के अंतम जागेवे उन दल्शाई भगवान सर्वे देवेश्वर को परणाम कर उन से नाग गंद्रे कहा इन गंद्रों से उत्पन हुआ हमारा भैक किस परकारसान तो तब आजी अनन्त रहीत भगवान परशोद ने कहा यू काल था ब्रह्म कहा कि यू नासो के पूत्र मान धाता का जो यह पुरकुस नामक पूत्र है मान धाता का जो पुरकुस नामक पूत्र है उसमें परविष्ट होकर मैं परेद की तरह उसमें परविष्ट होकर मैं उन संपुर्ण दुष्ट गंद्रों का नास कर दूँगा पुन्यात्मों ठीक इसी परकार जैसा अभी आपने पढ़ा कि पुरुकुट्स के अंदर परवेश होकर इसने गंध्रों का नास कर दिया उदर पुरंजे के अंदर पर गट होकर कि असुरों का नास कर दिया इस काल ने ब्रह्म ने इसको ब्रह्म कहो सरपुरुष कहो या जोच रूपी काल कहो ये ऐसे लीला करता है ठीक इसी परकार जब स्रीक अर्दुन ने कहा कि मैं युद्ध नहीं करूँगा इसको पता था कि अर्दकिर स्री कर्शन जी भी कह देगा मैं मैं ठीक है चल क्योंकि ये सतोगुन भगवान है ये युद्ध के बिलकुल विपरी थे तो उसी समय ये काल ऐसे परवेश कर गया जैसे पुरकुष और पुरुणजे में परवेश करके इसने जुलम कर दिये ऐसे ही एक माभारत का जुलम इस काल ने बरहम ने करवा दिया तो पुन्यातमाओ जब हम स्री मद्भगत गीता जी को शिरुधारिय मानते हैं और ये सद्गर्ण सही है क्योंकि गीता जी में अध्यातमे ग्यान सही है रही बात युद करवाने की ये उसका अपना उदेश से था उसका अपना स्वारत था इस काल का अप उन्हातमाओ अब जो हरे राम, हरे करशन, सिता राम, रादेस्याम, रादेरादे ये नाम जाप करते हैं ये गीता जी के विरुद है सास्तर विधी को ट्याक करिये मनमाना आचरन है ये यूजलेस है अब श्रीमत भगवत गीता जी अध्धाय नमबर आठ के सलोक नमबर तेरा में ये काल यानि ब्रहम बोल रहा है ये कहरा के ओम इती एकाक्सरम ब्रहम विभारन माम अनुसमरन ये परियाती तजम्देहं सहयाती परमाम गतिम मुझ ब्रहम का ओम इती एकाक्सरम ब्रहम विभारन माम अनुसमरन माम माने मुझ ब्रहम माने ब्रहम का मुझ ब्रहम का एक ओम ये एकाक्सर है बस यही उचारन करके शिमन करता हुआ ये परियाती तोजन देहम जो सरीर छोड़ कर जाता है सायाती प्रमाम गतिम वो ओम से मिलने वाली गती को सरेष्ट गती को प्राप्त होगा अब ओम से कौन सी गती प्राप्त होगी वो ब्रह्म लोक में चला जाएगा आपको दिखाते हैं शिरी मत देवी भागवत गीता प्रैस गुरुकुर से परकासित है संक्सिप शिरी मत देवी भागवत सचीतर मोटा टाइप के और हिंदी संपादय का अनुमान परसाद पोधार चिमनलाल गोस्वा गीता प्रैस गुरुकुर से परकासित है यह है साथमा सकंद और पंसो बैस्ट प्रैस पे देवी के द्वारा हिमाल्य को ग्यानोप देश यानि ब्रह्म सरूप का वरणन शिरी देवी जी कहने लगी परवत राज उस ब्रह्म का क्या सरूप है यह बतलाया जाता है अब जादा ना पढ़के हम अपने मतलब का पढ़के यहां देखिए उस एक मातर परमात्मा को ही जाने दूसरी सब बातों को छोड़ दे यानि और कोई मंतर जाप नहीं करना यही अमरत रूप रमात्मा के पास पहुचाने वाला पूल है संसार समुदर से पार होकर अमरत रूप रमात्मा को प्राप्त कराने का यह सलुक सादन है आगे देखो इस आत्मा का ओम के जब के साथ ध्यान करो इस से अग्यान में अंधकार से सर्वता परे और संसार समुदर से उस पार जो ब्रह्म है उसको पाजाओगे ओम नाम का जाप करो और ब्रह्म को पाने का उदेश से रखो तुम्हारा कल्याण हो उसको मिल पाज़ जो वो कहां रहता है पंसो त्रेशिट प्रेश्ट प्रेश्ट पर हम पढ़ रहे हैं वह यह सबका आत्मा ब्रम ब्रम लोक रूप डिव आकास में सथी थे अब ओम का जाब करने वाले कहां जाते हैं ब्रम लोक में ठीक अब गीता ग्यान दाता कहता है कि मेरी जो साधना करनी है तो केवल ओम नाम है नथिंग एल्स रादे रादे करसन करसन अरे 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 करसन ये करसन कलम करसन ये बनावटी और मनमाना अत्रन है योजलेस मंतर है इनसे जीवन नष्ट हो जागा अब यहां गीता ग्यान दाता कहता है जी मेरा जाब करना है तो ओम का जाब है महराज जी आपसे यहां ये भी जाना चाहेंगे कि गीता जी का अध्याय साथ शलोग अठारा में गीता बोलने वाला भगवान अपनी साधना को अनुत्तम क्यों कह रहा है गीता के साथ वे ध्याय का अठारवा शलोग जो है उसकी आप गहराई में देखेंगे तो इक बड़ी प्रेरणा है पगवान अठारवे शलोग में कहते है उदारा सर्वे वेते ग्याने तवात्मे वेमतम आस्तिता साही उक्तात्मा मामे वनत्तमाम गतिम तो यहां जो शलोग है भगवान कहते हैं सबी भगत मेरे उदार है सबी भगत अच्छे हैं ग्यानी भले ये एक रूप होने करण मेरी आत्मा है मेरे से एक रूप है लेकिन आगे जो कहा आस्टिता साही उक्तात्मा मामे अनुत्तमाम गतिम यहां जो अनुत्तमाम गतिम है क्योंकि ग्यानी परमात्मा से एक रूप हो जाता है जो तू है सो मैं हूँ समिरामतिर्स ने कहा जो मैं हूँ सो तू है ना कुछ आरजू है ना कुछ जुस्तजू है एक रूपता भगवान कहते है वो उस गती को पा लेता है जिसके समान और जिससे श्रेष्ट और कोई दूसरी गती नहीं होती यहां जो अनुतमाम गतीम शब्द है अनुतम की साधना की बात है वो उस अवस्था की बात है जो जीव का परमुच्च लक्षे है सरवुच्च लक्षे है जीव का परम प्राप्तव्य है जिस प्राप्ती के पश्चात और कुछ पानाशेश नहीं रहता यह गीता की एक तो ये थे स्वामी ज्याननन जी के विचार और आईए आप जानते हैं जगत गुरु तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के विचार डंडवतं गोबिंद गुरु बंदू अविजन सोए पहले बहे परणाम तिन नमोज आगे वोए श्रीमत बगवत गीता जी अध्याय नमबर आठ के सलोक नमबर तेरा में ये काल यानि ब्रह्म बोल रहा है ये कहरा के ओम इती एकाकसरम ब्रह्म विभारन माम अनुसमरन ये परियाती तजम्देहं सैयाती परमाम गतिम मुझ ब्रह्म का ओम इती एकाकसरम ब्रह्म विभारन माम अनुसमरन माम माने मुझ, ब्रम माने ब्रम का, मुझ ब्रम का एक ओम ये एक अक्सर है बस यही उचारण करके शिम्न करता हुआ ये परियाती तोजन देहम जो सरीर छोड़ कर जाता है सहयाती प्रमाम गतिम वो ओम से मिलने वाली गती को सरेष्ट गती को प्राफ्ट होगा अब ओम से कौन सी गती प्राफ्ट होगी वो ब्रह्म लोक में चला जाएगा आपको दिखाते हैं शिरीमत देवी भागवत गीता प्रैस गुरुकुर से परकासित है संक्सिप शिरीमत देवी भागवत सचीतर मोटा टाइप केवल हिंदी संपादय कानमान प्रसाथ पोधार चिमनलाल गोस्वा गीता प्रैस गुरुकुर से परकासित यह है साथमा सकंद और पंसो बैस्ट प्रैस्ट पे देवी के द्वारा हिमाल्य को ग्यान उपदेश यानि ब्रहम सरूप का वरणन शिरी देवी जी कहने लगी पर वतराज उस ब्रहम का क्या सरूप है यह बतलाया जाता है अब जादा ना पढ़के हम अपने मतलब का पढ़के यहां देखिए उस एक मातर परमात्मा को ही जाने दूसरी सब बतों को छोड़ दे यानि और कोई मंतर जाप नहीं करना यही अमरत रूप परमात्मा के पास पहुचाने वाला पूल है संसार समंदर से पार होकर अमरत रूप परमात्मा को प्राप्त कराने का यह सलुक सादन है आगे देखो इस आत्मा का ओम के जब के साद ध्यान करो इस से अज्ञान में अंधकार से सरवथा परे और संसार समंदर से उस पार जो ब्रह्म है उसको पा जाओगे ओम-नाम का जाप करो और ब्रह्म को पाने का अधैसे रखो तुम्हारा कल्याण हो उसको मिल पाजाओगे वो कहां रहता है? पन्सो त्रेशिट परिश्ट पर हम पढ़ रहे हैं पर। वह यह सब का आत्मा ब्रम ब्रम लोक रूप डिव आकास में सथी थे। अब ओम का जाब करने वाले कहां जाते हैं? ब्रम लोक में ठीक अब गीता ग्यान दाता कहता है कि मेरी जो साधना करनी है तो केवल ओम नाम है नथिंग एल्स रादे रादे करसन करसन अरे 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 करसन ये करसन कलम करसन ये बनावटी और मनमाना अत्रन है योजलेस मंतर है इन से जीवन नश्ट हो जागा अब यहां गीता ग्यान दाता कहता है जी मेरा जाब करना है तो ओम का जाब है और इस ओम नाम के जाब करने से अन्तिम सांस तक मेरा इसमिन करता रहेगा तो परमगती यानि मेरे से ओम नाम से जो मिलने वाला लाब है उसको प्राफ्ट हो जागा ब्रहम लोक में चले जाओगे गीता जी धहरम राट के सलोक नमर 16 में कहा है कि ब्रहम लोक परियंत भी यानि ब्रहम लोक में जो चले गए उनका भी पुनर जनम जनम मर्तु सभी कष्ट जयोंकेतों बने रहेंगे इसलिए गीता जी अध्धाय नमर 7 के सलोक नमर 18 में गीता ग्यान दाता कहता है कि अरुदुन है ये ग्यान आत्मा हैं तो नेक उद्धार हैं लेकिन ये परमात्मा में लगी हुई आत्मा हैं ये मेरे वाली अनूतं गती मही सथीत है यानि इनका भी जनम मर्तु सदा बना रहेगा और करम का दंडीने भोग दे ही रहना होगा पूरण मौक्स नहीं हो सकता जैसे स्रीमत भगत गीता जी अध्धाय नमर चार के सलोक नमर पांच में और नो में गीता ग्यान दाता कहता है करदुन तेरे और मेरे बहुत जनम हो चुके हैं तू नहीं जानता मैं जानता हूँ मेरे जनम और करम दिव हैं इससे सिद्ध है कि गीता ग्यान दाता ये ब्रम भी नासवान है और फिर इसके उपासक तो अटोमेटिकल नासवान होगे क्योंकि ब्रम लोक में जाएंगे पिरम लोक में गीता जी में सबस्ट लिखा है कि वहाँ गए हुए भी फिर भी पुन्रावर्ती में है इसलिए ये कहता है कि मेरी साधना ये पुन्यात्मा करतो रहे है सचे मनत है लेकिन मेरे वाली गटिया गटिम ही ये सची थे अब इसको घटिया क्यों कहा अनूतम क्यों कहा ये अज्ञानी संत नकले रिसी गुरू कहते हैं कि यहाँ अनूतम का रहता है जिससे उतम कोई और ना हो रच तरा गजव है इतने अनुर्स कर डाले इनोंने एक छटी कक्सा के बालक तो पूछ लो विद्यारती से उतम माने क्या होता है सरेष्ट अनूतम सरेष्ट और इनोंने अज्ञानता के कारण इनके अनुर्स कर डाले यदि यहाँ यहाँ यह भी परसंग हम माने इनकी दंत कता से अज्ञान से कि भगवान ये कह रहे हैं कि इस से उत्म कोई गतीनी मेरे से उत्म कोई किसी की गतीनी इसलिए अनूत्म का अति उत्म कहा नहीं गीता ग्यानदाता अध्धाय नमबर अठारा के सलोक नमबर बैसेट में कहता अर्जुन तुँ सर्वे भाव से उस परमेश्वर की सर्णमदा उसकी करपासे ही तू परमस्यान्ति को और सनातन परमधाम को प्राप्त होगा अपने आतमों ज़िए यहां अनुतम कार्थ अती उत्तम करें तो अशे अनृत है और फिर इस आधार से कहें कि भगवान कह रहे हैं कि विश्चे उत्तम कोई और गती नहीं वो तो खुद कह रहे हैं कि वो और है गती और प्रमातमा जिसे पूर्न मौक सोगाती से जिसकी गती सर्वेस रिष्ट है अन्य था वो अन्य बगवान के विश्चे नहीं कहते हैं अपने आतमों गीता जी अध्याय नुमर आठ के सलोक नुमर एक में अर्दुन ने पूछा कि प्रभू आपने जो गीता जी अध्याय नुमर साथ के सलोक नुमर उनतीस में कहा है कि मेरे इस ग्यान को आश्रे करके उस तत्वदर्सी संत की खोज करो गीता जी ध्याय नुमर चार के सलोक नुमर चौनतीस में कहा है तत्व दर्शी संत से वो तत्व ग्यान सुनो समझो उस प्रमातम तत्व के बारे में वो तत्व दर्शी संत बताएंगे जिन्होंने वो तत्व दर्शी संत मिल गया उन्होंने सारे जात्म ग्यान को समझा और सभी कर्मों से परिचित हुआ और वो उस तत्वरम से प्रिचित हुआ फिर वो जरा और मरन से मुक्ती के लिए ही छुटकारे के लिए ही वो साधना यतन करता है प्रियतन करता है वो इस संसार की किसी वस्तो की डिमाड नहीं करता वो उस तत्वरम को जान लेता है तो यहां गीता जी देह नमबर आठ के सलोक नमबर एक में अरजुन ने पूछा किम तत्वरम वो तत्वरम क्या है जिसके जानकर फिर कुछ किसी वस्तू को जानना किसी वस्तू की डिमाड नहीं करता जरा और मरना से मोक्स प्राप्ति ही चाता है तो वो किम तत्वरम अब ग वो प्रम अक्सर ब्रम है वो गीता ज्यान दाता से अलग है अब एक सरपुर्ष एक अक्सरपुर्ष एक परम अक्सरपुर्ष ये तीन परभू है श्री मद भगवत गीता अज्धाय नमबर 15 के सलोक नमर एक से चार और सलोक 16 और 17 में जो विशेश विवर्ण दिया है उसक संसार रुपी वर्ख्स को आप देखिएगा चीतर आसानी से समझ माईदा ये संसार रुपी उटा लटका हुआ वर्ख्स समझो परम इश्वर ने सुम बता है कि अक्सरपुर्ष एक पेड़ है और सरपुर्ष इसके डार समझो ये काल समझो काल ब्रहम समझो इसको कुछ ब्रहम इसको प्रभरम इसको ब्रहम शरपुर्ष भी कहते हैं सर पुरुष ये तो डार समझो इस संसार रुपी वर्ख्स की और तीन्नों देवा रजम्ण ब्रमा जी शत्वर विश्वर जी तो साखाये हैं और हम यां पात रूप संसार अब इस आस्या को समझने के लिए अब ये गुप्त कौन है ये जड कौन है ये परमकसर ब्रहम है परमकसर पुरुस को हो परमकसर ब्रहम को हो या पूर्ण ब्रहम या परमेश्वर को हो परमकसर ब्रहम को ये गीता जी धारमर 15 के सलोक नमर 16 और 17 में ये कंसेप्ट बिलकुल कलियर है तीन भगवान है एक तो प पूरे संसा रुपी वरक्स की, यहीं से सब को उत्पती होती है, यहीं से सब को आहर मिलता है, सब का धारन पोचन यही करता है, फिर तना जो जमीन से बाहर दीखता है, उसको अकसर पुरुष पर ब्रम भी कहते हैं, अकसर पुरुष भी कहते हैं, और उसके फिर एक डार है, जो गीता बोल रहा है और तिन्नों देवा रजगुन बर्मा सत्गुन विश्मुतम गुन शिव जी ये साखा है और हम पात रूप संसार तत्व दर्सी संत मिलने के पस्चाथ इस उल्जी हुई गुथी को समझ कर उसके पस्चाथ परमेश्वर के उस परमपद की खोज करने चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर कभी संसार मानी आते है उनका जनम मरतू कभी नहीं होता वो है वास्तम परमगती जो गीता ग्यान दाता से कोई और परमेश्वर है और उस संत बताएगा तो पुन्यातमा यहां गीता ग्यान दाता इसलिए गीता जे देहर नमर साथ के सलोक नमर अठारा में अपनी गती को अनुतमाम अती गटिया कहता है कती वर्थ है क्योंकि जनम मरतू कहता मेरी भी रहेगी और सादक की भी रहेगी ब्रहम लोक में पहुंच जाएगा मेरे ओव नाम के जाबते है और ब्रहम लोक में गए हुए विप्रानी फिर वापस जनम मरतू माते है इसलिए गीता ग्यान दाता ब्रहम श्री करसन में बोल रहा है यह खुद करा कि मेरी जो सादना है वो अती अनूतम है वेर्थ है वो गटिया है इसलिए गीता जित है नमर पंदरा के सलोक नमर एक से चार में कहा है कि उसके पस्ता तुस प्रम्पद प्रमेश्वर की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद फिर लोटकर सादक कभी वापस नहीं आते है उनकी जनमर तो नहीं होती है पूरून मुक्स प्राप्त होता है और कहता है सक्ची सर्दा से उसी की सादना करो गीता गयान दाता कहता है